हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे इंजेक्शंस के बारे में जो कि hospital और clinic पर काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं अपने अलग अलग पर्पज़ से। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे इंजेक्शंस के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और वो इंजेक्शन डॉक्टर्स की काफ़ी ज़्यादा फेवरेट होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे पैरासीटामोल Injection के बारे में। तो इसके बारे में तो आप सभी जानते होंगे क्योंकि इसकी काफ़ी ज़्यादा टैबलेट यूज़ की जाती है फीवर के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये जो Injection ये भी फीवर के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन इसका यूज़ साथ साथ पेन के लिए भी किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में फीवर की वजह से पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में हम इस Injection का यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी Injection काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये एम्पल में भी अवेलेबल होता है और ये बाइल में भी आता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है clinic पे और हॉस्पिटल्स में भी। तो चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा पेंटोप्राजोल, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये अलग अलग तरह के डोजेज में अवेलेबल होता है और इस Injection को हम आईवी फ्लड में भी डाल सकते हैं और इसको डायरेक्ट आईवी भी दे सकते हैं। तो इसके यूजेस अलग अलग होते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये एक अरिस्टो कंपनी का Injection है जो कि अब मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाता है और ये एकदम परफेक्ट Injection है और ये काफ़ी अच्छा काम करता है। तो हम बात करें इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो इसका जो पहला यूज़ है वो है एसिडिटी में। अगर आपकी स्टमक में एसिडिटी इंक्रीज हो जाती है, आपकी बॉडी में अगर एचसीएल का अमाउंट है वो इंक्रीज हो जाता है या आपके स्टमक में जलन होती है तो उस कंडीशन में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है पेप्टिक अल्सर। आपके अगर स्टमक में भी अगर पेप्टिक अल्सर की प्रॉब्लम हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट हमारे इंडाइजेशन। अगर आपको कोई भी चीज़ डाइजेस्ट नहीं हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट है हार्ट बर्न। तो इन सारी चीज़ों में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये Injection काफ़ी ज़्यादा फेमस है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये मार्केट में आपको ईजिली Pantop 40 के नाम से अवेलेबल हो जाता है। तो हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा Ranitidine। तो यहाँ पे देखिए जो Ranitidine Injection है ये खासकर यूज़ किया जाता है एसिडिटी के पर्पज से। अगर आपके स्टमक में एचसीएल का अमाउंट इंक्रीज हो चुका है या आपके पेट में जलन हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है, जो कि एसिलॉक के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये अलग अलग कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती हैं और ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है। और ये Injection एसिडिटी और पेप्टिक अल्सर में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है। और ये Injection जो मैंने आपको ऊपर दिखाया था पेंटाप्राजोल, वो इससे सस्ता होता है, तो इसको डॉक्टर काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये कॉस्ट इफेक्टिव भी है और ये उससे सस्ता भी है। तो अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा फेनिरामाइन, जो कि एविल के नाम से मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाता है और ये वाइल और एम्पल दोनों चीज़ें में अवेलेबल होता है और ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है अपनी एलर्जिक रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए। तो हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो जो इसका यूज़ किया जाता है वो एलर्जी रिएक्शन में किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में किसी प्रकार की एलर्जी रिएक्शन हो रही है या आपकी बॉडी में खुजली हो रही है तो उस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट यूज है रनिंग नॉइज। तो अगर आपकी नाक बह रही है या आपको जुकाम हो चुका है और आपकी नाक कंट्रोल नहीं हो रही तो उस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये एक तरह का एंटी हिस्टामिन Injection है जो कि उस चीज़ को काफ़ी अच्छे से कवर अप कर लेता है। नेक्स्ट हमारा स्नीजिंग। यहाँ पे देखिए जो ये कंडीशन होती है, आपको अगर बार बार छींक आ रही है, ये भी एक तरह की एलर्जी रिएक्शन होती है, तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट है इंसेक्ट बाइट। तो यहाँ पे देखिए जैसे आपको कोई मधुमक्खी खा लेती है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि मधुमक्खी एक प्रकार का जो पॉइजन होता है वो रिलीज कर देती है, उसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर इस चीज़ का यूज़ किया जाता है। तो ये तो इसके कॉमन यूज़ है जिसमें इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा फ्रूसीमाइड। तो यहाँ पे देखिए ये जो Injection ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है clinic और हॉस्पिटल्स में, और ये Injection आपको लेसिक्स के नाम से ईजिली अवेलेबल हो जाता है, जो आप किसी मेडिकल स्टोर पर जाकर परचेस कर सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो जो इसका पहला यूज़ है वो यूरिनेशन को इंक्रीज करने के लिए, जैसे कोई भी पेशेंट है उसको यूरिन नहीं आ रही है तो इस कंडीशन में इस Injection का यूज़ किया जाता है, और इसकी डोज एकदम फिक्स होनी चाहिए क्योंकि पेशेंट को कोई भी दिक्कत ना हो। तो इसका यूज़ होता है यूरिन को फ्लो को इंक्रीज करने के लिए, और इसका यूज़ होता है हाइपरटेंशन। अगर किसी भी पेशेंट को बीपी इंक्रीज हो चुका है या उसको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये हमारी बॉडी से जो वाटर का अमाउंट है, जो कुछ भी हमारी बॉडी में वेस्ट अवेलेबल होते हैं उसको ये एक्सक्रीट आउट कर देता है। उस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और एडिमा स्वेलिंग, अगर आपकी बॉडी में एडिमा या एडिमा की स्वेलिंग आ चुकी है, ये एडिमा एक तरह की प्रॉब्लम होती है जो कि उसमें आपके किसी पार्ट, पार्ट में जो वाटर का अमाउंट है वो इंक्रीज होता है तो उस कंडीशन में वहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है, तो उसमें भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये Injection काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ भी किया जाता है हॉस्पिटल्स और clinic में। तो अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा ईटोफाइलिन, जो कि डेरीफाइलिन के नाम से आपको इजीली अवेलेबल होता है, जो कि अस्थमा के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये clinic पे भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और ये अगर हम बात करें इसके यूज़ की, तो इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है, तो जिसका यूज़ है जैसे अगर आपकी जो चेस्ट है वो टाइटनेस हो चुका है या आपको सांस लेने में कोई भी दिक्कत हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है, जो कि आईवी या आईएम दोनों तरीके से दिया जा सकता है। और इसका यूज़ वीजिंग, अगर आपको सांस लेने में और आपको दिक्कत हो रही है या आपको सांस लेने में किसी प्रकार की आवाज़ आ रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया अस्थमा भी इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग में भी इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और ये Injection सांस की प्रॉब्लम के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा डेक्सामीथासोन, जो कि एक स्टेरॉइडल Injection है। ये आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेनी है, जो मैं आपको यहाँ पे सारे इंजेक्शन बता रहा हूँ, आपको कोई भी डायरेक्ट मेडिकल स्टोर से परचेस करके यूज़ नहीं करना है। तो अब हम बात कर लेते हैं इस डेक्सामीथासोन Injection के बारे में, जो कि डेकाड्रॉन के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। एलर्जी रिएक्शन में इसका काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारा सीओपीडी। अगर आपको पल्मोनरी में डिजीज़ है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है एक्जिमा में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट रूमेटॉइड आर्थराइटिस में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये इन चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये खासकर एलर्जी रिएक्शन और एक्जिमा में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये हॉस्पिटल्स और clinic पे भी काफ़ी ज़्यादा फेवरेट Injection है जो कि काफ़ी सारे डॉक्टर इसको यूज़ में लाते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा Hydrocortisone, जो कि एक तरह का एंटीबायोटिक Injection जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। जो फर्स्ट यूज़ है इसका वो है एलर्जी रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ऑटोइम्यून डिजीज में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, लेकिन इसका जो मेन यूज़ है वो है जीआईटी में डिजीज। अगर आपके जो ट्रैक्ट है, जो आपका फूड पाइप होता है, उसमें आपको किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तो उस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और डॉक्टर इसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ में भी लेते हैं, जो कि हॉस्पिटल्स में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा एमिकासिन, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेवरेट Injection है एमबीबीएस डॉक्टर्स का और ये एक तरह का अमीनो ग्लाइकोसाइड कैटेगरी से बिलोंग करता है और ये एक तरह के एंटीबैक्टीरियल Injection है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में किसी प्रकार का बैक्टीरिया ग्रोथ कर चुका है तो इस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये काफ़ी सारे डॉक्टर्स का फेवरेट Injection है जो कि काफ़ी ज़्यादा clinic और hospital में यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट Injection की, वो है हमारा Ceftriaxone, जो कि Monocef के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये एमबीबीएस डॉक्टर का तो काफ़ी ज़्यादा फेवरेट Injection है ही, साथ में ये clinic पे भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये Injection अलग तरह की डोजेज में अवेलेबल होता है। आपको ये किसी मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाएगा और आप इसको अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ईजिली परचेज कर सकते हैं, लेकिन आपको ये Injection डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही खरीदने हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। जो इसका यूज़ होता है ये एक तरह का एंटीबायोटिक Injection है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये खासकर सभी बीमारियों में हम यूज़ कर सकते हैं। ये एक तरह के एंटीबैक्टीरियल Injection है जो कि बैक्टीरिया का ग्रोथ को कंट्रोल कर लेता है और जो उनके बैक्टीरिया ग्रोथ हो रहे होते हैं उनको भी किल करके उनकी ग्रोथ को कंट्रोल कर देता है। ये थे इसके कॉमन यूज जिसमें इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये एक तरह का एंटीबायोटिक Injection है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा MVI, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है अपने नाम से और अपने काम से भी, जो कि एक तरह का मल्टीविटामिन Injection है जो कि आपकी बॉडी में अगर किसी प्रकार की विटामिन की डेफिशिएंसी हो चुकी है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा, जैसे कि आप कहीं पे भी clinic पर जाते हैं या हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो जो आईवी फ्लूइड का जो कलर है वो येलो हो जाता है, उस कंडीशन में उस ड्रिप में ही ये MVI Injection डाला जाता है, जिसकी वजह से वो जो ड्रिप का कलर है वो येलो हो जाता है। तो ये एक तरह का मल्टीविटामिन Injection जो कि आपकी बॉडी में किसी प्रकार की विटामिन की डेफिशिएंसी को अच्छे से कवर कर लेता है। तो इसके यूज़ के हम बात कर लेते हैं तो इसके जैसे कि आपकी बॉडी में किसी प्रकार की वीकनेस हो रही है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। अगर आपकी बॉडी में विटामिन की डेफिशिएंसी हो चुकी है तो इस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये हमारी बॉडी की ग्रोथ को इंक्रीज करता है, जिससे कि हमारी बॉडी अच्छे से डेवलप हो सके और हमारी बॉडी में किसी प्रकार के न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी ना होने पाए। तो ये तो इसके कॉमन यूज जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में भी लाया जाता है और आपको मल्टीविटामिन Injection काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे, लेकिन जो काफ़ी ज़्यादा फेमस Injection है वो MVI के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में, वो हमारा आयरन का Injection जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। अगर आपकी बॉडी में किसी प्रकार की आयरन की डेफिशिएंसी हो चुकी है या आपकी बॉडी में खून की कमी हो चुकी है तो उस कंडीशन में इस Injection का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। आपने काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स में देखा होगा कि आईवी फ्लूइड का जो कलर होता है वो ब्लैक हो जाता है, तो उस कंडीशन में आयरन का जो Injection है वही उस ड्रिप में डाल दिया जाता है जो कि स्लो रिलीज होता रहता है। और अब हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। ये आपको आयरन के डेफिशिएंसी में यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और तो उस कंडीशन में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। तो अब हम बात कर लेते हैं आयरन की ज़रूरत आखिरकार क्यों पड़ती है हमारी बॉडी में। जो आयरन होता है वही हमारी बॉडी में हर जगह ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है और वही हमारे न्यूट्रिशन को कैरी करता है। इस वजह से आयरन हमारी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा जरूरी और काफ़ी ज़्यादा ये Injection यूज़ भी किया जाता है, जो कि फेरिकाइंड एस हंड्रेड के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है और काफ़ी सारे एम बी एस डॉक्टर इसको यूज़ में भी लाते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट Injection के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, Kenacort Injection, जो कि एक प्रकार का स्टेरॉइडल Injection है। ये भी एक तरह की एलर्जी रिएक्शन में यूज़ किया जाता है और ये एक तरह का स्टेरॉइडल Injection है जो कि ऑस्टियोआर्थराइटिस कंडीशन में और रिहुमेटॉइड डिसऑर्डर में भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देता है। उस कंडीशन में आपको अपने एम बी बी एस डॉक्टर से ही प्रिस्क्रिप्शन लेनी होगी, तभी आपको ये Injection यूज़ में लाना है, जो कि आपको मार्केट में Kenacort के नाम से ईजिली अवेलेबल हो जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं लास्ट Injection के बारे में जो कि है जाइलोकेन के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है और ये एक तरह का लोकल एनेस्थेटिक है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में भी लाया जाता है। अगर कोई भी स्मॉल प्रकार की सर्जरी होनी होती है या आपके फोड़ा वगैरह हो गया है या आपको कोई भी जख्म हो गया है या आपके मुंह में किसी प्रकार का जो प्रॉब्लम हो गई है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर को किसी प्रकार की सर्जरी करनी होती है तो उस कंडीशन में इस Injection का यूज़ किया जाता है, जो कि उसी पर्टिकुलर प्लेस पर लगाया जाता है, जो कि उस जगह को यहाँ पे सुन्न कर देता है, उसको एनेस्थाइज करके ये हमारी किसी प्रकार की सर्जरी को अंजाम दे सकता है। तो यहाँ पे देखिए ये थे इसके कॉमन यूजेस जो कि मैंने आपको यहाँ पे बता दी और मैंने आपको यहाँ पे काफ़ी सारे Injection यहाँ पे करीब पंद्रह प्लस Injection मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस कर दिए जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाए जाते हैं और काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स और clinic पर भी इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।